नमस्कार, Hindi Sahitya warta में आप हैं इस वक्त सुभाष ठाकुर के साथ। दोस्तों, अगर आप भी Hp lt commission की तैयारियां कर रहे हैं या भविष्य में LT Commission की परीक्षा आप देने जा रहे हैं तो ये वाला लेक्चर आपके लिए बहुत ही उपयोगी होने वाला है, क्योंकि इस लेक्चर में मैं आपको बताऊंगा कि पाश्चात्य काव्यशास्त्र से कहां-कहां से कितने-कितने प्रश्न आपको रखे जाते हैं। और आप देख रहे हैं कि पाश्चात्य काव्यशास्त्र से LT Commission में हर वर्ष लगातार पाँच से छः वर्ष, छः जो प्रश्न हैं वो पूछे जाते रहे हैं, या कई बार इसकी संख्या को बढ़ा भी दिया जाता है और ये आपकी परीक्षा में बहुत ही ज़्यादा अंतर पैदा कर देती हैं। तो अगर आप चाहते हैं कि कंप्लीट आपको जानना है पाश्चात्य काव्यशास्त्र के बारे में तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हैं। साथ ही साथ आप लगातार हमसे जुड़ के जो हमारी लाइव क्लासेस लगती हैं टीचमिंट में, उनमें भी जुड़ सकते हैं। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने आपको अपना Whatsapp no दे दिया है, तो वहाँ से आप सीधे हमसे व्हाट्सएप पर कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। और इसके अलावा वहाँ पर आपको कंप्लीट जो आपका पाश्चात्य काव्यशास्त्र नहीं बल्कि पूरा का पूरा जो हिंदी लिटरेचर रहा है, जिसमें हमने LT Commission की तैयारियों के लिए अपने लगातार एक नया बैच की हमने शुरुआत करने की कोशिश की है कि बहुत जल्द हम LT Commission का जो नया बैच है वो भी शुरू कर रहे हैं, जो आगामी आने वाली परीक्षा है। साथ ही साथ पीजीटी और एलटी टेट की भी अगर आप परीक्षा की तैयारियां कर रहे हैं तो उसके लिए भी आप हमारे साथ कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। स्क्रीन पर आपको नंबर दिख रहा होगा, इस पर आप व्हाट्सएप हमसे कर सकते हैं। तो इसके अलावा दोस्तों, अगर आप चाहते हैं कि यूट्यूब में भी आपको ऐसा ही बेहतर कंटेंट चाहिए तो आप हमें सब्सक्राइब कर सकते हैं और Hindi Sahitya warta परिवार हमेशा से ही बेहतर कंटेंट ही आपको प्रोवाइड करता रहा है। अगर आप सब्सक्राइब करते हैं तो आपको इस तरीके की नोटिफिकेशन लगातार आती रहती है, नहीं तो फिर मिलेंगे हम ऐसे ही स्क्रॉल करते हुए आपको तुक्के से। तो चलिए आज के इस लेक्चर की शुरुआत करते हैं और सबसे पहले जानते हैं कि आपका जो पाश्चात्य काव्यशास्त्र है वहां से किस किस तरीके के जो प्रश्न पूछे जाते हैं, कहां कहां से आपको प्रश्न पूछा जाता है। तो तीन भागों में आपने आपने इसको डिवाइड करना है। कौन कौन से हैं? सबसे पहले आता है आपके प्रारंभिक जो रचनाकार रहे हैं, आपके प्रारंभिक जो पाश्चात्य काव्यशास्त्र के रचनाकार हैं या यूं कहें जो समीक्षक हैं, वहां से आपको एक प्रश्न डेफिनेटली पूछा जाता है। प्रारंभ कौन सा, जैसे आपका हेसियड हो गया, होमर हो गया, पिंडार हो गया। आपने देखा होगा कि इनसे रिलेटेड प्रश्न अक्सर अब लगातार पूछा जा रहा है। वर्ष 2018 से पाश्चात्य काव्यशास्त्र को इसमें सम्मिलित कर दिया गया है, तो आप इस चीज़ को नहीं छोड़ सकते। जो प्रारंभिक रचनाकार हैं, हम अक्सर क्या करते हैं, हम करते हैं कि जो प्लेटो अरस्तु हो गया वहां से पढ़ना शुरू करते हैं। नहीं, आपको जो पुराने हैं, जो मतलब आरंभिक हैं, जैसे होमर जो है सबसे पहला जो यूनान का महाकवि रहा, ठीक है, तो यहाँ से आपने ये चीज़ें ध्यान रखनी है। बिल्कुल जो ईसा पूर्व से बहुत पहले के जो रचनाकार रहे हैं वहां से लेकर के प्लेटो अरस्तु तक पहला पार्ट है, ठीक है। दूसरा आपने कहाँ से याद रखना है, आपको जो प्लेटो से लेकर के कहाँ तक प्रश्न पूछे जाते हैं, प्लेटो से लेकर के जो आपका आई ए रिचर्ड्स रिचर्ड्स तक। यहाँ से आपको बहुत सारे प्रश्न बनते हैं देखना, मोस्ट इंपॉर्टेंट। और ये आपको, आपके पास कोई भी बुक्स है, है ना, मैंने आपको यूट्यूब में एक पूरा वीडियो बनाया है कि कौन सी बुक हैं, जिन जो भी बुक्स आपको बताई थी उन बुक्स में आपको ये वाला पोर्शन बहुत अच्छे तरीके से दिया गया है, प्लेटो से लेकर के रिचर्ड्स तक था, ठीक है। तो इसको आप वहाँ से कंप्लीट कर लीजिए। इसमें आप देखिए प्लेटो हो गया, अरस्तु हो गया, आई ए रिचर्ड्स हो गया, विलियम वर्ड्सवर्थ हो गया, कॉलरिज हो गया, टी एस इलियट हो गया, है ना, चाहे ड्राइडन हो गया, या फिर आपका आ, कुछ नाम मैथ्यू अर्नोल्ड का नाम भी आता है इसमें। तो ये जो सारे राइटर हैं ये आप इसमें समाहित कर सकते हैं इनको। फिर जो तीसरे आते हैं, देखिए तीसरे नंबर पर आता है आपका रिचर्ड्स के बाद जो आपकी नई समीक्षा होती है। नई समीक्षा, नई समीक्षा में भी आपके जो विभिन्न वाद हैं, ये जो रहे हैं आपके सारे के सारे वाद, उसको आपने याद रखना है। देखिए यही तीन हैं, यहाँ से ही आपको प्रश्न बनते हैं। एक या दो प्रश्न आपको प्रारंभिक जो रचनाकार रहे हैं उनसे पूछा जाता है। प्रारंभिक रचनाकारों से या तो आपको सिंपली रचना पूछी जाती है, या फिर पूछा जाता है कि उन्होंने काव्य के लिए कौन सी चीज़ इंपॉर्टेंट मानी, काव्य जीवन के लिए है, आनंद के लिए है, ठीक है। तो ये हम काव्य प्रयोजन के बारे में भी देखते हैं कि आपके जो पाश्चात्य चिंतक रहे या पाश्चात्य जो विचारक रहे, उन्होंने काव्य के तीन प्रयोजन माने हैं। एक तो कला जो है जीवन के लिए वो मानते थे, दूसरा मानते थे कला कला के लिए, कला के लिए मतलब कि आनंद के लिए, और तीसरे मानते थे जो दोनों के लिए ज़रूरी है। तो इस तरीके से भी आपको प्रारंभिक रचनाकारों से ऐसी चीज़ें याद रखनी है। दूसरे नंबर पर प्लेटो से लेकर के रिचर्ड्स तक इनकी रचनाएं ज़्यादातर पूछी जाती हैं, और साथ ही साथ इन्होंने कुछ एक सिद्धांत दिए हैं देखना, तो उस चीज़ को भी आपने ध्यान रखना है। जैसे अरस्तु ने आपका विरेचन दिया, अनुकरण दिया, ऐसे आपको याद रखने हैं, है ना। तो ये चीज़ भी आपको पूछी जाती है। और नई समीक्षा से तो आपको विविध वाद जैसे प्रतीकवाद, कलावाद, मार्क्सवाद, ये आपको याद रखने हैं। यहाँ से आपको प्रश्न बनता है। तो मान के चलिए कि हर एक जो तीन पार्ट्स हमने किए हैं इसके दो दो प्रश्न आपको हर जगह से पूछे जाएंगे, तो कुल मिला के ये छः से सात प्रश्न आपको पूछे जाते हैं। तो यही था कि आपको ऐसे प्रश्न रखे जाते हैं। और इस चीज़ को मतलब आपको सही तरीके से अगर जानना है तो देखिए आगे हमने यहाँ पर पूरे के पूरे 2018 के बाद के जो प्रश्न पत्र रखे हैं उनके कुछ एक मैंने यहाँ पर जो पिक्स हैं वो आपके साथ शेयर करने की कोशिश की है, ताकि आपको कंप्लीट जानकारी मिल सके कि वाकई में ऐसे ही प्रश्न पूछे जाते रहे हैं, ठीक है। तो यही चीज़ आपने यहाँ पर करनी है। और दूसरी चीज़ यहाँ पर देखिए, सौंदर्य शास्त्र का जनक किसे माना जाता है ऐसा कहा गया है। देखना प्रश्न आपको पाश्चात्य काव्यशास्त्र से कैसे बनता है, तीन तरीके से मैंने याद बता दिया कि वहाँ वहाँ से आपको इसको डिवाइड करना है पहले। फिर प्रश्न पूछे कैसे जाते हैं, एक तो आपका जो भी ये सिद्धांतवाद रहे इनके प्रवर्तक कौन रहे हैं, फिर जो भी आपके ये रचनाकार वगैरह रहे हैं इन रचनाकारों का संबंध किस देश से था, ये चीज़ आपके लिए बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है, इनको भी आपने थोड़ा थोड़ा ध्यान में रखना है, है ना। तो ये इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं, देखना यहाँ से आपको प्रश्न बनता है। तो चलिए यहाँ पर देखते हैं सौंदर्य शास्त्र का जनक। देखिए ये 2018 में आया था और 2018 से पहले आपको पाश्चात्य काव्यशास्त्र इतना नहीं पूछा जाता था, लेकिन उसके बाद लगातार तीन परीक्षाएं हुई हैं, उन तीनों परीक्षाओं में जो जो पाश्चात्य काव्यशास्त्र के प्रश्न थे वो यहाँ पर रखे गए हैं और यहाँ से आपको कंप्लीट आइडिया हो जाएगा कि वाकई में तीन तरीके से ही प्रश्न पूछा जाता रहा है। देखिए सौंदर्य शास्त्र के जो जनक रहे ये रहे बॉमगार्टन, ये आपके जर्मन दार्शनिक माने जाते हैं।
और इनको माना जाता है सौंदर्य शास्त्र का जनक। दूसरा आपका लुई बीबे रहे, ये कहाँ के थे? ये आपके थे स्पेनिश राइटर, ठीक है। हालांकि इनकी कोई रचना महत्वपूर्ण नहीं मिलती है इन दोनों की, तो ये भी आपने ध्यान रखना है। लेकिन देखिए सिंबा, सिंपल सा प्रश्न था कि यहाँ पर बॉमगार्टन जो थे ये सौंदर्य शास्त्र के जनक थे, और अरस्तु तो आप सब लोग जानते ही हैं कि यूनान के महत्वपूर्ण जो है राइटर रहे हैं। इन्होंने तीन सिद्धांत दिए, इनकी रचना Ars Poetica very very important रचना है, पोइटिक्स वगैरह वगैरह, तो उनको आप ले देख लेना है। ये सारी चीज़ें हमने डिस्कस की हुई हैं इससे पहले भी। मलारमे, वादलियर, मेटरलिंक, डब्ल्यू पी येट्स का संबंध किस साहित्यिक वाद से था? तो ये हम सब लोग जानते हैं कि ये रहे आपके प्रतीकवादी। और प्रतीकवाद आंदोलन कहाँ पर चला ये भी आपने ध्यान रखना है कि फ्रांस वगैरह वगैरह अलग अलग देशों में इसके अलग अलग रहे। ये प्रश्न भी आपको पूछा जा सकता है, देखना इसको आपने ध्यान रखना है, इंपॉर्टेंट प्रश्न है ये। तभी मैंने आपको कहा कि जितने भी आपके राइटर हैं वो किस वाद से जुड़े हैं, दूसरा प्रश्न आपको ऐसे पूछा जाता है। पहला प्रश्न आपको कि कौन सा राइटर कहाँ का है और इसके अलावा किसने किस सिद्धांत का प्रवर्तन किया, सौंदर्य शास्त्र के प्रवर्तक कौन रहे, स्वच्छंदतावाद के प्रवर्तक कौन रहे, ऐसे प्रश्न आपको डेफिनेटली पूछे जाते हैं, तो इसको भी आपने ध्यान रखना है। तीसरे नंबर पर देखिए ये जो प्रश्न है ना, ओडेसी, इलियड महाकाव्य किस कवि की रचनाएं हैं, तो ये देखिए सारे के सारे हैं ना, ये क्या है आपके प्रारंभिक हैं। ये वाले होमर हो गया, मिल्टन, पिंडार हो गया। पिंडार से रिलेटेड आप देखेंगे कि आगे एक प्रश्न और पूछा गया था, है ना, तो बिल्कुल जो प्रारंभ के कवि हैं वो आपको पूछे गए हैं यहाँ पर देखिए। तो ओडेसी, इलियड, ये रही आपकी होमर की प्रसिद्ध रचनाएं, तो इनको कहा जाता है पहला कवि, ठीक है, ये चीज़ भी आपने ध्यान रखनी है। नेक्स्ट आता है देखिए अधोलिखित में सिसरो का कौन सा ग्रंथ है, तो सिसरो भी प्रारंभिक है। देखिए दो पीछे के प्राचीन जो आपके रहे हैं वहां से प्रश्न रखा गया है। यहाँ पर ये देखिए क्या कह रहे हैं, पेरी इप्सुस कह रहे हैं, आर्स पोइटिका। पेरी इप्सुस आप सब लोग जानते हैं कि किसकी है ये, ये आपकी लोंजाइनस की है। आर्स पोइटिका आप जानते हैं कि हॉरेस की रचना है, ठीक है। काव्यशास्त्र नाम से कोई रचना नहीं मिलती आपको, तो यहाँ पर आपको एलिमिनेट करके इसको करना तो, तो ये डी ओरेटरी जो है ये आ गई आपकी सिसरो की। तो यहाँ इस तरीके से देखिए ये भी आपका क्या प्रश्न है, मतलब पाश्चात्य काव्यशास्त्र के जो पूर्व के रचनाकार हैं वहां से प्रश्न रखा गया है। फिर आता है देखिए अगला जो नई समीक्षा से रिलेटेड आपको प्रश्न रखा गया है। यहाँ पर पूछा क्या गया है कि आपका जो कविता में टेक्सचर और स्ट्रक्चर की बात किसने कही है, पाठ की बात किसने कही है, देखना ये चीज़ आपको यहाँ पर रखी गई है। तो इसका जो सही आंसर क्या था, देखिए ये जो जो आपके क्रो रैंसम थे, क्रो रैंसम ने क्या किया, देखिए आपका जो नई समीक्षा रही आपका क्या कहते हैं उसको, नई समीक्षा नहीं सॉरी, आपका जो ये जो आलोचना या नई समीक्षा एक ही चीज़ है, आप कह सकते हैं इसको कि उसने इसका भी प्रवर्तन इन्होंने उसको व्याख्यायित किया इन्होंने सही तरीके से, जो आपके जॉन क्रो रैंसम रहे। तो ये वाला प्रश्न भी आपके लिए इंपॉर्टेंट है, इसको भी आप थोड़ा सा ध्यान रखिए। जॉन क्रो रैंसम से भी आपको प्रश्न पूछा जाता रहा है, है ना, कि इन्होंने किसका किसको परिभाषित किया, ये प्रश्न आपके लिए डेफिनेटली हो सकता है पूछा जाए, तो इसको भी आपने थोड़ा सा ध्यान रखना है। नेक्स्ट प्रश्न आता है यहाँ पर देखिए क्लिंथ ब्रुक्स। तो क्लिंथ ब्रुक्स से प्रश्न पूछा गया है यहाँ पर कि इन्होंने काव्य भाषा का प्रमुख गुण क्या माना है। तो हालांकि इनके जो सिद्धांत रहे क्लिंथ ब्रुक्स के, ये इनके सिद्धांत रहा विसंगति और विसंगति के साथ साथ जो व्यंग्य विरोधाभास रहा, ये इनका प्रमुख सिद्धांत माना जाता है, है ना। इसके पुरस्कर्ता भी इनको माना जाता है विरोधाभास सिद्धांत के। लेकिन यहाँ पर इस प्रश्न का जो उत्तर है कि भाषा का प्रमुख गुण, ये इसको जो ये दिया था आपका जो इन्होंने कमीशन वालों ने पेपर इसका जो सही किया था वो इसका सांकेतिकता बताया गया है। लेकिन इसमें मुझे थोड़ा सा सस्पेंस लगता है दोस्तों। अगर आपको लगता है कि इसका सही आंसर क्या होगा तो आप मुझे वो कमेंट सेक्शन में जाकर बता सकते हैं, क्योंकि इसी तरीके का एक प्रश्न जो है इसके अगले वर्ष पूछा गया था जिसमें भी थोड़ा सा सस्पेंस डाउट हो गया था, जो आपका ब्लैकमोर से रखा गया था कि उसमें सांकेतिकता की बात कही है या या फिर आपकी व्यंग्य विरोधाभास, वहां पर भी व्यंग्य विरोधाभास उसका सही आंसर दिया गया था। हालांकि मेरे पास जो बुक है जो पाश्चात्य काव्यशास्त्र की है, जिसमें क्लिंथ ब्रुक्स के बात कहीं पर भी सांकेतिकता की बात इसने नहीं कही है, तो मेरे अनुसार कि इस प्रश्न का जो उत्तर जो कमीशन ने दिया था वो कहीं ना कहीं गलत तो नहीं था, या शायद उसके बाद रिवाइज हुई थी आंसर की। ये चीज़ आपने एक बार देखना है अगर आपके पास इसका आंसर है, नहीं तो इसको मैं एक बार आपको कंफर्म करके अगले लेक्चर में ज़रूर बता दूंगा। नेक्स्ट प्रश्न ये आता है यहाँ पर देखिए, एलन टेट काव्य का अस्तित्व किस पर निर्भर मानते हैं। तो हम सब लोग जानते हैं कि जो एलन टेट रहे, देखिए ये किसको मानते हैं, ये मानते हैं आपके तनाव या जिसको कहते हैं टेंशन। तो ये चीज़ आपने इनके बारे में ध्यान रखनी थी कि तनाव को इन्होंने क्या माना कि आपका काव्य का जो पूरा का पूरा अस्तित्व है ये इस पर ही आधारित है। और इन्होंने जो ये तनाव है ये दो तरीके से माना है, देखना इस चीज़ को भी आपने ध्यान रखना है। इन्होंने तनाव का सिद्धांत दिया और ये दो तरीके का मानते हैं इसको, बाह्य तनाव और आंतरिक तनाव। ठीक है, आपको इस तरीके से भी प्रश्न पूछा जा सकता है कि इन्होंने तनाव को क्या माना, आपका बाह्य और आंतरिक तनाव माना है। इंपॉर्टेंट है देखना। और ये एक आपके माना जाता है कि जोन जो क्रोरेंसम रहे, जिनके बारे में हमने ऊपर पढ़ा, इनके ये प्रधान शिष्य माने जाते हैं। ठीक है, इनके शिष्य इनको माना जाता है। एंड साथ साथ ये कवि, संपादक और समीक्षक के रूप में रहे हैं और आलोचक भी रहे, है ना। तो ये चीज़ भी आपने ध्यान रखनी है। और मेनली ये क्या रहे, निबंधकार रहे हैं एलन टेट। ठीक है, ये चीज़ इनके बारे में इंपॉर्टेंट थी। तो ये देखिए कितने प्रश्न थे, एक दो तीन चार पाँच छः सात, सात प्रश्न आपको पाश्चात्य काव्यशास्त्र से ही पूछे गए हैं। और बहुत ही ऐसा नहीं है कि डीप जाके पूछा गया, बहुत सिंपल से साधारण से प्रश्न है। अगर आप चाहते हैं कि आपने कंप्लीट इनके बारे में देखना है तो हमने अपनी लाइव क्लासेस में बहुत अच्छे तरीके से इनके बारे में थोड़ी थोड़ी चीज़ें आपको बताने की कोशिश की है, और आप भी हमारी क्लासेस के साथ जुड़ना चाहते हैं तो आप जुड़ सकते हैं। चलिए नेक्स्ट देखते हैं 2019 में जो प्रश्न पूछे गए थे। देखिए यहाँ पर भी कितने प्रश्न हैं, एक दो तीन चार पाँच और एक प्रश्न हमने आगे वाली स्लाइड में रखा है। तो लगभग छः क्वेश्चन 2019 वाले प्रश्न पत्र में भी पूछे गए थे। देखिए पिंडार, अभी हमने लास्ट टाइम देखा, पीछे वाले पेपर में देखा, वहां पर भी पिंडार प्रश्न विकल्प में रखा गया था।
तो यहाँ पर पूछा गया कि पिंडार ने किस विधा में साहित्य की रचना की, तो ये था आपका गीत विधा में इन्होंने साहित्य की रचना की है। पिंडार भी आपके जो प्रारंभिक रचनाकार रहे हैं, तभी मैंने आपको कहा था कि आप इसको दो तीन भागों से इसको विभाजित करने की कोशिश कीजिए, है ना। ये महान गीतकार के रूप में प्रसिद्ध हुए हैं और इनका समय जो माना जाता है छठी शती ईसा पूर्व का उत्तरार्ध, है ना। तो ये चीज़ भी आपने ध्यान रखनी है। देखिए छठी शती ईसा पूर्व, ईसा पूर्व की बात आ रही है तो बहुत पहले के थे ये आपके, है ना। इसलिए मैंने आपको कहा कि आपको जो प्रारंभिक रचनाकार हैं उनके बारे में याद रखना है, है ना। इंपॉर्टेंट रचनाकार है, देखना चाहे आपका पिंडार हो गया या फिर आपका ये दूसरे जो रचनाकार हो गए, होमर हो गया, अरिस्टोफनीज हो गया। अरिस्टोफनीज जिनका समय 445 ईस्वी पूर्व था, है ना, जो एक मनोविनोदी और व्यंग्य लेखक रहे हैं। ये चीज़ भी आपने थोड़ी सी ध्यान रखनी है। जो प्रारंभिक प्रारंभिक रचनाकार हैं वो मैंने आपको नाम यहाँ पर बता दिए हैं, है ना। तो उन नामों को आप एक बार ज़रूर कोशिश कीजिए, चाहे नेट नोट में सर्च कर लेंगे आप तो भी आपको मिल जाएंगे। अगर आप हमारे साथ ही जुड़ना चाहते हैं तो फिर आपको कोई भी टेंशन लेने वाली बात नहीं है, क्योंकि ये सब चीज़ें हम कंप्लीट करवाने की कोशिश करते रहते हैं। दूसरे नंबर पर देखिए प्रीफे प्रीफेस टू लिरिकल बैलेड्स, ये रचना आपको बहुत बार देखी गई और बहुत ही सिंपल सी है कि ये विलियम वर्ड्सवर्थ की रचना है। हर बार ये पूछा जाता था। अभी मैंने कहा कि William Wordsworth one of the most important writer रहा है आपका पाश्चात्य काव्यशास्त्र में। नेक्स्ट आता है ब्लैकमोर। देखिए इसी प्रश्न की बात मैं कर रहा था जो पीछे हमने अभी क्लिंथ ब्रुक्स से बात कही, क्लिंथ ब्रुक्स का जो सांकेतिकता दिया गया था, मुझे लगता है इसका आंसर सांकेतिकता होना चाहिए, क्योंकि इनकी जो रचना थी, देखिए इन्होंने लैंग्वेज ऑफ जेस्चर के नाम से एक रचना लिखी है, तो उस हिसाब से इसका आंसर सांकेतिकता होना चाहिए था। और पीछे वाले आंसर का, पीछे वाले जो 2018 वाले पेपर का जो क्लिंथ ब्रुक्स था उसका व्यंग्य विरोध विरोधाभास होना चाहिए। हालांकि इसमें थोड़ा सा इधर उधर हो गया है, तो इस प्रश्न को भी आप एक बार ज़रूर देख लें। जहां तक मैंने आपका क्लिंथ ब्रुक्स को देखा तो वहां पर हमें सिर्फ और सिर्फ विरोधाभास की बात उन्होंने की है, तो ये चीज़ आपने ध्यान रखना है। यहाँ पर इनकी रचना के आधार पर हम कह सकते हैं कि सांकेतिकता इसका आंसर होगा। हालांकि कमीशन ने इसका आंसर भी व्यंग्य विरोधाभास किया हुआ है। तो इन दो प्रश्नों में आप एक बार अगर आपको जानकारी है तो आप मुझे बता सकते हैं, नहीं तो मेरी जानकारी के अनुसार जो था वो मैंने आपको बता दिया है। 108वां प्रश्न है यहाँ पर देखिए, अरस्तु के अनुसार त्रासदी में कवि किसका अनुकरण करता है? तो ये कार्यरत मनुष्य का करता है। इस चीज़ के बारे में हमने बता दिया है आपको पहले ही, जब हम अरस्तु के अनुकरण के सिद्धांत के बारे में पढ़ रहे थे। हॉरेस की रचना को व्यवस्थित कर आर्स पोइटिका नाम किस विद्वान ने दिया है? आर्स पोइटिका यहाँ से देखिए हॉरेस की रचना थी। हॉरेस भी आपके प्रारंभिक रचनाकारों के श्रेणी में ही आते हैं, है ना, पूर्व पूर्व में ही रहे ये भी। ये क्विंटिलियन जो नाम के राइटर रहे हैं, देखिए इन्होंने इसको क्या किया है, इसका नाम किया है, व्यवस्थित करके इसका नाम इन्होंने ही आर्स पोइटिका रखा था। तो यहाँ पर पांच प्रश्न हो गए। अगला जो प्रश्न है देखिए छठवां प्रश्न ये है, भाषा के तीन रूप यहाँ कौन कौन से थे? व्यक्तिक, सामाजिक और सामान्य। किस भाषा वैज्ञानिक ने स्वीकार की हैं? तो ये हम सब लोग जानते हैं कि ये सस्यूर ने स्वीकार की हैं। यहाँ से आपके दो प्रश्न बनते हैं देखना, जो बनते हैं। एक तो भाषा के तीन रूप सस्यूर ने कौन कौन से माने, व्यक्तिक, सामाजिक और सामान्य, ये प्रश्न आपका ऑटोमेटिकली बन जाएगा। दूसरा आपने याद रखना कि ये किसने स्वीकार किए हैं, सस्यूर ने स्वीकार किए हैं, ठीक है। तो इंपॉर्टेंट चीज़ है देखना, इसको आपने ध्यान रखना है। सस्यूर ने भाषा के तीन रूप माने हैं, इंपॉर्टेंट है ये, है ना। और इन्होंने जो आप 1915 में इनकी एक प्रसिद्ध जो पुस्तक रही सामान्य भाषिकी का पाठ्यक्रम, है ना, उसमें इन्होंने अपने जो भाषा संबंधी सिद्धांत हैं वो प्रस्तुत किए हैं। संरचनावाद के जो ये प्रवर्तक भी इनको माना जाता है सस्यूर को, ठीक है। ये रहे आपके स्विस के भाषा वैज्ञानिक फर्दिनांद द सस्यूर, ठीक है। तो ये चीज़ भी आपने याद रखना है। चलिए, ये थे देखिए छः प्रश्न 2019 में, और 2020 जो 20 दिसंबर 2020 को एक पेपर और हुआ था, उसमें देखिए कौन कौन से प्रश्न यहाँ पर रखे गए थे। ये थोड़ा सा उसमें सही तरीके से नहीं आ रहा था तो आगे पीछे भी ये थे, इसलिए मैंने इसको एक पेज में ही यहाँ पर रख दिया है। सबसे पहले ये देख रहे हैं कि लोजाइनस द्वारा प्रतिपादित काव्य सिद्धांत। देखिए मैंने आपको सिद्धांत की बात कही कि एक सिद्धांत या वाद आपको जरूर पूछा जाएगा। तो लोजाइनस का हम सब लोग जानते हैं कि औदात या उदात जो सिद्धांत था उसको ये मानते थे, है ना, औदात्यवाद जिसको कहा जाता है। तो उदात के अवरोधक तत्व वगैरह वगैरह जो भी चीज़ें आती हैं उनको आप एक बार ज़रूर देख लीजिए, ये चीज़ें भी आपको ध्यान में होनी चाहिए। अनुकरण सिद्धांत आप सब लोग जानते हैं, अनुकरण और विरेचन ये तो अरस्तु के ही थे, ठीक है। फिर यहाँ पर सस्यूर एक बार फिर से पूछा गया है, देखिए सस्यूर आपका शुकोलवस्की, रोमन याकोबसन, कई जगह इसका नाम जैकोबसन है, उसको भी आपने देख लेना है। ये किस काव्यधारा से जुड़े हैं, तो मैंने आपको प्रारंभ में ही कही थी कि आपको इस तरीके से प्रश्न जरूर पूछा जाता है। जो भी आपके वाद रहे हैं इन वादों से रिलेटेड आपको प्रश्न और इन वादों से रिलेटेड जो भी रचनाकार रहे हैं उनको आपने जरूर याद रखना है। तो ये आपके सब के सब क्या रहे, सस्यूर वगैरह, ये रहे आपके रूपवादी, ठीक है। नेक्स्ट आता है यहाँ पर देखिए आर्स पोइटिका किस रचना शिल्प में रचित है। आर्स पोइटिका आपकी रही पद्य रचना में, तो ये प्रश्न भी आपको ध्यान रखना है। देखिए आर्स पोइटिका से रिलेटेड हर वर्ष कहीं ना कहीं कोई ना कोई प्रश्न जरूर पूछा गया है, तो इस चीज़ को आपने डेफिनेटली ध्यान में रखना है। नेक्स्ट आता है देखिए यहाँ पर जो जर्मन दार्शनिक हो गया, शेलिंग हो गया, गोथे, कांट और शीलर ने कला विषयक किस मत का समर्थन किया है। तो ये आपको पहली बात तो ये याद रखनी है कि ये कलावादी हैं, और कलावादियों का मतलब क्या होता है, कला क्या है, कला के लिए ही है, मतलब आनंद के लिए है, है ना, जीवन के लिए नहीं है। ये सिर्फ कला को किसके मान, के लिए मानते थे, कला के लिए ही मानते हैं। यहाँ पर अगर आनंद के लिए होता तब भी आपका आंसर क्या हो जाना था, ठीक हो जाना था। ये चीज़ भी आपने याद रखनी है। नेक्स्ट आता है यहाँ पर देखिए यूनानी शब्द मिथोस का अर्थ क्या है, तो ये हम सब लोग जानते थे कि मुंह से निकला हुआ, ठीक है। और आखिरी जो छठा प्रश्न रखा गया है देखिए, कविता मूलतः जीवन की समालोचना है, ये किसने कहा, मैथ्यू अर्नोल्ड, ये हम सब लोग जानते हैं। और प्रेमचंद ने भी इसी तरीके से एक पंक्ति कही है कि जहाँ पर इन्होंने साहित्य को क्या माना कि समग्र जीवन की आलोचना है आपका साहित्य, ठीक है। तो ये चीज़ भी आपने ध्यान रखनी है। जो आपका प्रश्न ये बनता है, देखिए यह काव्य प्रयोजन से रिलेटेड कि कविता क्या है, है ना, तो ये जीवन की समालोचना है। किसने कहा? ये कहा था मैथ्यू आर्नोल्ड ने। जबकि कविता का जो पलायन किसने कहा कि कविता जो है व्यक्तित्व से पलायन है, ये आप मुझे कमेंट सेक्शन में जाकर बता सकते हैं। वर्ड्सवर्थ की लाइन है कविता के संदर्भ में, बहुत ही महत्वपूर्ण लाइन है, उसको भी आप मुझे कमेंट सेक्शन में जाकर बता सकते हैं। तो यहाँ से आपने देखा कि लगभग हमने देखे लगभग 19 या 20 प्रश्न तीन सालों में लगातार पूछे जा रहे हैं और हर वर्ष आपको यही ऐसे प्रश्न आपको रखे जा रहे हैं जो आपको तीन भागों में डिवाइड करके पूछे गए हैं। खासकर आपने नई समीक्षा को ज़्यादा फोकस करना है, नई समीक्षा के जो वाद हैं उनको ज़्यादा फोकस करना है और प्लेटो से लेकर के आई ए रिचर्ड्स तक, यहाँ तक के जो भी प्रश्न आपको बनते हैं उनको आप ज़रूर देख के जाइए। तो आज के इस लेक्चर को रखने का मतलब यही था कि आप सही तरीके से समझ जाएँ कि पाश्चात्य काव्यशास्त्र से आखिर प्रश्न कहाँ से पूछे जा रहे हैं। अगर आपको हमारा ये प्रयास अच्छा लगता है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के बीच में शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। तो फिर मिलेंगे नई ऊर्जा और नई स्फूर्ति के साथ, तब तक के लिए मुझे दीजिए इजाज़त। शुक्रिया। जय हिंद, जय भारत।